समस्तिपुर में नून नदी के जलस्तर में लगतार हो रही वृद्धी के कारण मोर्वा परखंड के कई इलाके बार से प्रभावित हो गए हैं। स्ट्रैक्रोएकर में लगी फसल बरबाद हो रही है। यूंतो जिला परखंड के द्वारा बार परभावित एलाकों में पिरितों को हर संभव मदद पहुचाने का दावा किया जा रहा है। लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बया कर रही है। यहां जिला परखंड की बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है। सुवार की रात नून नदी का बांध चकसिकंदर गाउं के पास तूट गया था। इलाके में अफड़ा तफरी का महौल हो गया था। सूचना मिलने के बाद मुरवा परखंड के अज़ल अधिकारी मौके पर पहुच कर इस्थिती का जाइज अलिया। और ग्रामिनों को बांध की मरमत कराने का आश्राशन दिया। लेकिन ग्रामिनों के शिकायत है कि परशासन की तरफ से सिर्फ एक ट्रैक्टर सैंड बैंक भेग जा गया है। जिससे ग्रामिनों के द्वारा बांध को बांधने की कोशिस की जा रही है। लेकिन इन पडियास के बावजूद भी पानी का भाव अब भी जारी है वही लगातार नून नदी में बढ़ते जलस्तर के कारण कई जगह पर बांध के उपर से पानी ओवरफ्लो कर भा रहा है ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और बैने कामी तांजीन न्यूस पेपर दर्धंगा